17 तारीक, 500 बसें हमने गाजियाबाद बॉर्डर पे खड़ी की थी, अगर वो 500 बसें चली होती, तो कम से कम 20,000 लोग घर सही सलामत हमच जाते हैं, कल हमने 900 बसें, 500 बसें राजस्थान के बॉर्डर पर, 300 से अधिक बसें, जितकी पूरी टोटल संख्या 900 के करीब थी, हमने ग बसें चली होती, तो कल 36,000 और आज 36,000 लोग अपने घर के लिए सही सलामत रवाना हो जाते हैं, मैं सिर्फ यह कहना चाहती हो कि देखिए, चार बजे 24 घंटे हो जाएंगे कि यह बसें उपलब्ध हैं, अगर आपको इस्तिमाल करनी हैं, तो इस्तिमाल करिए, हमें अनुम सब्द कराई हैं, तब ही कराई हैं, लेकिन इन बसों को चलने दे, क्योंकि जब तक हम इस राजनीतिक उल्जन में पड़े रहे हैं, जब तक आप अजीब-जीब से बयान दे रहे हैं, हमें कोई परवा नहीं है, कि आपकी बसें हैं या हमारी बसें, हम सिरफ एक सेवा भा गर्वत होते हुए, छे घंटे, आठ घंटे कड़ी धूप में चल रही हैं, कुछ लोग अपने बच्चों को गोध में लेके जा रहे हैं, कुछ तूटी हुई साइकलों पर जा रहे हैं, ये भारत के वो लोग हैं, जो भारत की रीड की खड़ी हैं, जिन्होंने ये इमार भासी भाई बहन, भीशम परिस्थितियों में, कड़ी धूप में, बिगैर खाये पिये, पैदल अपने गाउं की और चल रहे हैं, ये लोग देश भर से आ रहे हैं, कोई कुछ रात से आ रहा है, कल मैंने एक वीडियो देखा, एक लड़का जमू कश्मीर से चलकर साहरनप पूर तक आ रहा गया, और उसको आगे बिहार तक जाना था, इसी तरह से आप सब ने देखा, कि कई बहने गर्बवती हैं, गर्बवती होते हुए, छे घंटे, आठ घंटे कड़ी धूप में चल रहे हैं, कुछ लोग अपने बच्चों को गोद में लेके जा रहे हैं, कु रख के उठा कर चल रहे हैं, अब हम सब को अपनी जिम्मेदारी समझनी पड़ेगी, ये सिर्फ भारत के लोग नहीं हैं, ये भारत के वो लोग हैं, जो भारत की रीड की हड़ी हैं, जिनोंने ये इमारते बनाई, जिनमें हम रह रहे हैं, जिनके खून और पसीनों से ये चलता है, हम सब की जिम्मेदारी हैं इनके प्रती, मेरी है, आपकी है, सरकार की है, हर राजनीतिक दल की है, इसलिए मैं समझती हूं कि ये राजनीती करने का समय नहीं है, बहुत ही सपष्ट हूं कि हर राजनीतिक दल अपने राजनीतिक परहेजों को दूर करते हुए, सका इसी भावना को लेकर जैसे ही lockdown का की announcement हुई उसके अगले दिन हमने हर जिले में volunteer group बनाए जिसको हमने Congress के सेपाही का नाम दिया इन volunteer groups के जरिये हमने help line जारी करी हर जिले में और दिन रात हम खाना राशन बाटने का काम कर रहे हैं इसके अलावा हमने सांजी रसोईयां खोली इसके इलावा हमने highway के task force बनवाए जो highway पे जो चल रहे हैं उनकी मदद के लिए है तो तमाम ऐसे कारिये हमारे बड़े से बड़े लीडर और हमारे गाम ग्रामीन स्तर के कारिकरता हमारे जिला स्तर के कारिकरता अपने ही साधनों से ये काम दिन रात कर रहे हैं और इस काम क के जरिये हमने अब तक सर सट लाख लोगों की मदद की है उसमें से साथ लाख के करीब उत्तर प्रदेश में ही है और साथ लाख लोग ऐसे हैं जो उत्तर प्रदेश के बाहर भसे हुए थे जिनको खाना राशन की ज़रूरत थी और जिनका वापिस आने के लिए हम कोडिने कर रही है और सेवा का भाव हो रहा है इसी भाव से हमने अपने सुझाव मुख्यमंत्री जी को दिये और सकारात्मक रूप से ही कि देखिए आपको ठीक लगे तो आप यह चीज़ें कर लिजिए जहां-जहां हमें लगा कि वो कुछ अच्छा कर रहे हैं हमने उनकी आसी भाई-बेहनों के लिए उपलब्द करा दीजिए ताकि उनको जो जो पैदल चल रहे हैं वो बसों में बैठकर सुरक्षा मतलब बसों में बैठकर सुरक्षित तरह से अपने घर गाउं पहुच पाएं तो हम काफी समय से यह सुझाव दे रहे थे यह मांग कर रहे थे जब एक दिन कई हाजसे हुए और हमने देखा कि यूपे की रोडवेज की जो बसे है वो अभी भी सक्रिया नहीं हुई है तो हमने एक मुख्यमंत्री जी को चिठी लिखी कि हम हजार बस को उपलब्द करेंगे गाजियाबाद और नॉइडा बॉर्डर पर हम इन बसों को देंगे और आप अगर अनुमती देंगे इसके संचालन के लिए तो जो प्रवासी भाई बहन दिल्ली और चेत्र से चल रहे हैं उनको हम इन बसों में बिठा कर अपने घर तक पहुंचा देंगे तो अगले दिन मुख्यमंत्री जी ने ये एलान किया कि यूपी रोडवेज की बारह हजार बसे हैं इनहीं का इस्तमाल होगा और आपकी बसों की ज़रूरत नहीं है तो हमने 17 तारीक को सुबह 500 बसे खाजियाबाद में खड़ी की थी हमने उनको वापिस भेज दिया अगल परिचालक का नाम होना चाहिए फिटनेश सर्टिफिकेट वग्यरा सब कुछ आधी होना चाहिए यह हमारे पास पहुचा दीजिए तो हमने उनको धनेवाद दिया कि आपने हमें अनुमती दी है बसों को चलाने के लिए आपको हम लिस्ट उपलब्द कर देंगे तो चार- हमें कहा कि देखिए हमारी बसे खाली दिली से लखनाव जाएंगी इन बसों का मकसद ही यह था कि गाजियाबाद और नौइडा से NCR क्षेत्र से जो चल के जा रहे हैं उनको हम बिठाकर उत्तर प्रदेश के गाउं और दिलों में ले जाएं तो इन बसों का लखनाव तक पूरे मकसद को ही खतम कर देता है तो हमने उन से यह सुझाओ दिया कि देखिए हम घाजियाबाद नौइडा में इन बसों को पतयार रख लेंगे आप परमिट दे दीजेगा फिर यह पूरा राजनेतिक सिलसिला शुरू हुआ कि आप हमें परमिट दे रहे हैं लिस्ट मे कुछ गलत नाम है जो भी है मैं इन चीजों में नहीं पढ़ना चाहती और मैं सरकार पर सवाल भी नहीं उठाना चाहती अगर उस लिस्ट में कुछ ऐसी ऐसे नंबर है जो गलत है कोई बात नहीं हम एक नई लिस्ट भी उनको दे सकते हैं मैं सिर्फ यह कहना चाहती हो कि 17 तारीक को 500 बसे हमने घाजियाबाद बॉर्डर पर खड़ी की थी अगर वह 500 बसे चली होती तो कम से कम 20,000 लोग घर सही सलामत पहुच जाते हैं कल हमने 900 बसे 500 बसे राजस्थान के बॉर्डर पर और राजस्थान यूपी के बॉर्डर पर और 300 से अधिक बसे जितकी पूर घाजियाबाद बॉर्डर पर दिल्ली बॉर्डर पर हमने उपलब्द करें अगर ये बसे चली होती तो कल 36,000 और आज 36,000 लोग अपने घर के लिए सही सलामत सुरक्षापूर्ण रवाना हो जाते हैं लेकिन हम इस राजनीतिक सिलसिले में उल्जे रहें को उन्होंने कहा क कि लिस्ट गलत है कुछ यह हो रहा है वो हो रहा है हम बसे हमारी पहुंच गई है कल 4 बजे से हमारी बसे बॉर्डर पर खड़ी थी उनको आगे पर्मिट यूपी के जहां पर उन्होंने कहा था कि यहां पर हमें गाजयबाद और नौइडा में दो पॉइंट यहां तक पह कि ऑगा अगर आपको इस्तिमाल करनी है तो इस्तिमाल कर यह हमें अनुमति दीजिए आपको भाजपा के जेंडे लगाने हैं अपने अपने पागOoh के लगाने है तो बेशक लगांई कि कर्पे दे přिए आपको अगर कहना है कि आपने उपलप्द कर आई है तब Stefans क पर हम कम से कम 92,000 लोगों को घर पहुंचा सकते थे, और वही 92,000 लोग आज धूप में चल रहे हैं, उनके साम तमाम मुसीबतों को जहलते हुए चल रहे हैं, तो मैं सिर्फ मुख्यमंत्री जी से यह आदरे करना चाहती हूं, हमारी बसे वहां पे 4 बजे तक खड़ी हैं, आपको इस्तिमाल करनी हैं, तो आप हमें परमिट दीजिए, अनुमती दीजिए, कि हम उनका सज जालन कर सके, अगर आपको नहीं इस्तिमाल करनी हैं, तो भी कोई बात नहीं, हम उनको वापिस भेज देंगे, हमने तीन दिन पहले भी वापिस भेज लिया था 500 बसों को, हम वापि से जो पीरित लोग हैं, उनकी मदद कर रहे हैं, उस तरह से हम करते रहेंगे, हमें कोई परवा नहीं है, कि आपकी बसे हैं या हमारी बसे, हम सिरफ एक सेवा भाव से मदद करना चाह रहे थे, तो मैं कहना चाहती हूँ, अपने खास तोर से अपने प्रवासी भाई बहनों से, जो इस संकट में हैं, और जो पैदल चल के जा रहे हैं, कि कॉंग्रिस का एक-एक कारेकरता, एक-एक नेता आपके साथ है, आप उत्तर प्रदेश के जिस जिले से, जिस शहर से गुजरेंगे, हमारे लोग आपको मिलेंगे, आपको खाना उपलब्द करेंगे, आपके पानी उपलब्द करेंगे, आपकी कोई भी सुविदा की जरूरत हो, वह उपलब्द करेंगे, हमारी जो क्षमता है, उससे हम पूरी तरह से आपको मदद करने की कोशिश करेंगे, और हम आपके साथ इस संकट में खड़े हैं, धन्यवाद, इस खबर को अभी लाइक करें, शेर करें, और ओलाइन न्यूज इंडिया की सभी खबरें अपने मोबाईल फोन पर सबसे पहले देखने के लिए अभी चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी जरूर दबाएं